हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Comics Times में। आज शुरू कर रहे हैं कुक ब्रांड की एक और कॉमिक्स, कुक ब्रांड और MERA JOOTA TERA SIR। ये सब बहुत अच्छी कॉमिक्स है, पुरानी कॉमिक्स है, गोल्डन कॉमिक्स है ये सब। चलिए शुरू करते हैं। इसका पहला पेज आप देख सकते हैं, हम्म, देख सकते हैं। मनोज कॉमिक्स में पढ़िए मॉडर्न जासूस कुक ब्रांड के बीस रोमांचक कॉमिक्स, पूरा कॉमिक्सों का दूसरा धमाका। खैर शुरू करते हैं कुक ब्रांड AUR MERA JOOTA TERA SIR। लेखक बिमल चटर्जी और चित्रांकन त्रिशूल कॉमिक्स आर्ट। कुक ब्रांड ने एक मही, एक दिन सुपर कार का आविष्कार किया जो न केवल जल, थल, जल बल्कि हवा में भी दौड़ सकता था। कुक ब्रांड की इस इजाद ने पूरे देश में हंगामा मचा दिया। लोगों की भीड़ उसे देखने के लिए कुक ब्रांड के घर पर उमड़ पड़ी। और फिर देश ही नहीं, विदेशी, विदेश के भी बड़े बड़े धनवान व बा-, बादशाह, बादशाह किस्म के लोग उस कार को खरीदने पर, खरीदने व प्राप्त करने के लिए ललायित हो उठे। मैं खरीदूंगा वह कार, एक बार वह कार मेरे हाथ लग जाए। एक दिन चार चोरों ने भी उस कार को उड़ाने की योजना बनाई। आज की रात बिल्कुल पक्का। और उसी रात वह सुपर कार उड़ाने के चक्कर में कुक ब्रांड के घर में पहुंच गए। प्यारे दोस्त, यदि आप पूरी कहानी का आनंद लेना चाहते हो तो मनोज कॉमिक्स के पूर्व प्रकाशित अंक कुक ब्रांड और सुपर कार को पढ़ना ना भूलें। अब आगे, वह देखो, वह रही एक कार, लेकिन यह तो कोई खटारा गाड़ी लगती है। अरे पहले चलकर देखें तो। बकवास, यह साधारण सी कार हरगिज सुपर कार नहीं हो सकती। ठीक कहते हो, यदि यह सुपर कार होती तो कुकबरान इसे इस तरह लापरवाही से यहाँ खुले में नहीं रख छोड़ता। आओ दूस-, दूसरी जगह तलाश करते हैं। हाँ चलो, वैसे भी हमें यह कोई रोकने और टोकने वाला नहीं है। लेकिन जब काफ़ी तलाश करने के बावजूद उन्हें कोई दूसरा कार नहीं मिली सिवाय एक, एक बाबा आदम के ज़माने के मोटरसाइकिल के, यहाँ दूसरा कार तो क्या साइकिल भी नहीं है। समझ में नहीं आता कि इस जासूस की दुम ने वह कार कहाँ खड़ा कर रखी है। मैं तो पहले ही कह रहा था कि कुकबरान बहुत ही चालाक है, उसके, उसने ज़रूर अपनी, अपनी सुपर कार की सुरक्षा स्थान पर, सुरक्षित स्थान पर रख छोड़ा होगा। फिर अब क्या किया जाए, सारी मेहनत पर पानी फिर गया। लगता है अब खाली हाथ ही अपने अड्डे पर वापस लौटना पड़ेगा।
यारो, क्यों ना हम उस खटारा गाड़ी पर ही हाथ साफ कर दें। खाली हाथ लौटने से पहले वह खटारा अच्छी है। गुड आइडिया, चलो इसी खटारे को ले चलते हैं। चारों सुपर कार के निकट जा पहुँचे। चलो जल्दी से इस पर सवार हो जाओ। जब इनसे उन उन चोरों की खुरपाती खुशकिस्मती कहें या CROOKBOND की बदकिस्मती की उस रात CROOKBOND ने भूल से कार के संपूर्ण कंट्रोल यानी कंप्यूटर मिस्टर हेल्डल को सक्रिय रखने वाले गुप्त बटन ऑफ कर दिया, कर रखा था। अतः चारों आराम से उस कार पर सवार हो गए। यारो इस, यारो हम इस पर सवार तो हो गए, लेकिन इसे स्टार्ट कैसे करें? यहाँ यहाँ ना तो कोई बटन है, ना ही ना ही की होल। अजीब गाड़ी है। ज़रूर CROOKBOND इस गाड़ी को किसी दूसरे ग्रह के कबाड़ बंजारे से उठाकर लाया है। यारो, समय बर्बाद मत करो, जल्दी से नीचे उतरो और देखो इस गाड़ी की क्या चीज़ कीमती हो है, उसे ही निकाल कर निकाल कर चलें। कार से उतरकर गाड़ी को अच्छी तरह से निरीक्षण करने के बाद, मुझे तो पूरी गाड़ी में टायर ही नए हैं व कीमती नज़र आते हैं। ठीक है, चलो, ठीक कहते हो, चलो जल्दी से चारों पहिया निकाल लेते हैं। चलो इन्हीं पर संतोष करना पड़ेगा। चारों फटाफट पहिया निकालने में जुट गए। पहिया निकालने के बाद वे एक एक पहिया उठाकर वापस लौट पड़े, लेकिन वे इस बात से सर्वथा अनभिज्ञ थे कि मनमौजी बड़ी चालाकी और सावधानी के साथ उनका पीछा कर रहा है। उनकी उनके वहाँ से जाते ही एक हेलीकॉप्टर ठीक मकान के ऊपर मंडराने लगा। हम इस समय CROOKBOND के घर के ठीक ऊपर हैं। तुमने पूरी जानकारी हासिल कर ली थी ना कि वह कार खुले आँगन में खड़ी रही, खड़ी रहती है? Yes boss. ठीक है, सर्च लाइट ऑन करो और देखो कि वह कार आँगन में कहाँ खड़ी है। पायलट ने बटन दबाकर हेलीकॉप्टर के नीचे लगी सर्च लाइट को ऑन किया और उसकी रोशनी में घर के आँगन का निरीक्षण करने लगा। शीघ्र ही बॉस, वह रही कार। शाबाश, अब कांटा डालो और उसे उठा लो। Okay boss. Pilot ने एक बटन दबाया, तुरंत ही हेलीकॉप्टर के नीचे एक बड़ा सा खाला खाल पैदा हो गया।
फिर जल्दी ही उस खाल से खा, खाल से जंजीर जंजीरों से जुड़ा लोहे का एक पंजेनुमा बड़ा शिकंजा निकलकर नीचे खड़े सुपर कार की ओर बढ़ा। पलक झपकते ही उस विशाल शिकंजे ने कार को अपनी गिरफ्त में ले लिया। वापस चलो। Yes boss. और हेलीकॉप्टर जहाँ से आया था वहीं वापस लौट गया। अगले दिन सुबह काफ़ी गहरी नींद सोया, लेकिन मेरा सर इतना भारी क्यों हो रहा है? खर खर। पहले इस मोटू के बच्चे की खर्राटे बंद करूँ, वरना मेरा सिर और भारी हो जाएगा। खर खर। अबे मोटू के बच्चे उठ, देख तुझे यमदूत लेने आए आ पहुँचे हैं। खर खर। अरे बाप रे, कहाँ है यमदूत जी? अबे आँख खोल कर देख, यमदूत जी तेरे सामने ही खड़े हैं। हे हे सुबह सुबह क्यों मजाक कर रहे हो बॉन्ड भैया, क्या मैं तुम्हें पहचानता नहीं? अबे बत्तीसी बंद कर और जल्दी से उठकर मुंह हाथ धो ले, हमें आज अपने जासूसी कार्यालय चलना है। तभी भौं भौं हैं, यह मनमौजी सुबह सुबह क्यों गला फाड़ रहा है? जब कुत्ते मनमौजी ने काफ़ी देर तक भौंकना बंद नहीं किया तो भौं भौं भौं, जरूर कोई खास बात है, देखना चाहिए। चलो छुट्टी चलो छुट्टी हुई। जब तक वो वापस लौट लौटे जल्दी से एक झपकी और ले लूं। भौं भौं भौं, क्यों बे बदतमीज, क्यों परेशानी है तुझे? क्या सुबह सुबह बेसुर राग अलापा अलाप आई, मेरी सुपर कार कहाँ गई? CROOKBOND दौड़ा दौड़ा उस स्थान पर पहुंचा जहां उसने सुपर कार खड़ी की थी। कार तो मैंने यहीं खड़ी की थी, फिर उसे कौन उठा ले गया और कंप्यूटर के रहते कैसे ले गया? ओह, कहीं ऐसा तो नहीं कि मैंने होल्डॉल का सक्रिय बटन ऑफ कर दिया हो और इसी कारण चोर उसे आराम से उठा ले गए हों। जरूर यही बात होगी। उफ, अब मैं अपनी कार कैसे तलाश करूं? मेरी तो सारी मेहनत पर पानी फिर गया। और यह सब डैडी के कारण हुआ। मैं ना वे का मेरी कार का प्रचार करते करते ना कोई उसे उड़ाकर ले जाने की सोचता। हाय हाय, अब मैं क्या करूं? तभी भौं भौं भौं, अबे चुप, एक तो मेरी सारी मेहनत पर पानी फिर गया, ऊपर से तू और मेरा मेरा दिमाग खराब कर रहा है। CROOKBOND की की छ छपट सुनकर मनमौजी उसके पैरों पर लौटने लगा। कुकू, अबे कमबख्त कुकू, क्या कर कर रहा है? तेरे रहते चोर घर में घुस आए और कार उड़ाकर ले गए और तू आराम से सोता रहा। क्या इसी दिन के लिए मैंने तुझे अपना चेला बनाया था?
हट परे। काऊ काऊ कू कू। ओह, यह तो कुछ कहना चाहता है। मनमौजी, क्या तुझे मालूम है कि चोर कौन थे? कू कू कू। ओह, इसे मालूम है। क्या तू मुझे उन चोर तक पहुँचा सकता है? कू कू भों भों। वाह वाह, पहुँचा सकता है, शाबाश, यह हुई ना बात। चलो प्या, प्यारे चलो। सुन सुन सुन, तू यहीं ठहर, मैं अभी तैयार होकर आता हूँ, फिर तू अप, मुझे अपने उन चारों उन चोरों के पास ले चलना। कू कू। CROOKBOND अपने कमरे में पहुँचा, खर खर कमबख्त फिर सो गया। अबे उठ खटाक, हाय मर गया, हाय हाय। यह क्या बॉन्ड भैया, यह सुबह सुबह तुमने मुझे मारा क्यों? अगल अगर अगर दो मिनट के भीतर भीतर तू तैयार होकर मेरे सामने हाजिर नहीं हुआ तो मैं तेरी तोंद को आम पापड़ बना दूँगा। हाय, तब तो मुझे डेढ़ मिनट में ही तैयार होना पड़ेगा। शुक्र है जल्दी ही रास्ते पर आ गया, वरना इस दस मिनट तो मुझे इसकी खोपड़ी को सीधा करने पर लग, रास्ते पर लाने में ही लग जाते। अब मुझे भी जल्दी से तैयार हो जाना चाहिए। और ठीक दो मिनट बाद, लो बॉन्ड भैया, मैं बिल्कुल तैयार हूँ और मैं भी, आओ मेरे साथ। CROOKBOND ने गैरेज से अपनी मोटरसाइकिल निकाली है, बैठो फट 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 फट। यानी हम सीधे ऑफिस चल रहे हैं? नहीं, हम सुपर कार के चोरों की तलाश में चल रहे हैं। क्या कहा, हमारी सुपर कार चोरी हो गई? फट फट फट। हाँ, लेकिन मनमौजी हमें उन चोरों तक पहुँचा देगा, उसके बाद हम उन उन उनमें से स्वयं निपट लेंगे। ओह भौं भौं। बॉन्ड भैया, तुमने फूफा जी को तो इस चोरों चोरों के बारे में बता बता दिया है ना? नहीं, और ज़रूरत भी नहीं समझी। हम उन चोरों से खुद ही निपट लेंगे। मैं इस मामले में पुलिस को बीच में नहीं लाना चाहता। लेकिन मिस्टर हेल्डेल के रहते चोर अपने मकसद में सफल कैसे हो गए? शायद मुझसे मुझसे उसे सक्रिय रखने वाला बटन ऑफ ऑफ हो गया होगा, वरना चोर तो क्या उनका बाप भी उसे हाथ नहीं नहीं लगा सकता था। कुछ देर बाद, अरे मनमौजी तो गिन निम्न निम्न श्रेणी के बस्ती की ओर जा रहा है। वे काफ़ी बदमाश हैं। बॉन्ड भैया, यह इलाका तो काफ़ी बदनाम है। यहाँ यहाँ गुंडों व बदमाशों का एक तरह से राज है। हाँ, लेकिन चिंता मत करो, मैं भी पूरी तैयारी के साथ आया हूँ।
शीघ्र ही मनमौजी उस बस्ती में प्रविष्ट हो गया। बड़े से मकान के सामने रुककर उसकी जिस रुक, रुका जिसकी हालत काफ़ी खस्ती थी। भौं भौं भौं, शायद चोर यहीं छिपे हैं, नीचे उतरो। ओके। उस मकान के भीतर, यारो कल रात की मेहनत तो बेकार हो गई, लेकिन आज रात के बारे में तुम लोगों का क्या विचार है? रात के बारे में बाद में सोचेंगे, पहले यह बता, यह सोचो कि खबर और खाने, सोचो कि शराब और खाने का प्रबंध कैसे हो। हम चारों चारों की जेब में से शायद ही किसी के जेब में एक रुपया भी होगा। यार कहते तो तुम ठीक हो, मेरी जेब में तो सिर्फ दस रुपए पड़े हैं, जबकि भूख इतनी लग रही है कि वंश वास वास की भूख इतनी लग रही है कि वास चले तो तुम तीनों को ही खा जाऊँ, बस चले तो तुम तीनों को ही खा जाऊँ। और नशा टूटने के कारण मेरा दिल तो यह कह रहा है कि तुम्हारे मुंह पर जूते मारना शुरू कर दूं। बेकार की बेकार की बातें छोड़ो यार और मतलब की बात करो। यारो मेरी समझ समझ से कम से कम आज का तो खाने पीने का प्रबंध आसानी से हो सकता है। वह कैसे? इन चारों टायरों को बेचकर। वह इन वह इन टायरों को तो हम भूल ही गए बैठे थे। तो चलो पहले इन्हीं को इन्हें ही ठिकाने लगा कर कुछ खाने पीने का प्रबंध करें करें, बाकी की बाद में सोचेंगे। ठीक है चलो। तभी ठक ठक ठक, कौन हो सकता है, हैं? ठहरो मैं देखता हूँ, शायद जग्गू होगा। लेकिन जैसे ही उस उसने द्वार खोले, खबरदार कोई गलत हरकत करने की कोशिश मत करना, चुपचाप हाथ उठा लो। बाप रे CROOKBOND. सुनो बदमाशो, यदि अपनी खैरियत चाहते हो तो तुम सब अपने हाथ ऊपर करके एक तरफ खड़े हो जाओ। अरे बाप, यह यह रहा मर यह यह मरदूत कहाँ से आ टपका। फिर CROOKBOND की बात बात मानने में ही उन्हें अपनी भलाई समझी और वे चुपचाप अपने हाथ ऊपर उठा करके एक कोने में खड़े हो गए। बॉन्ड भैया वह देखो गाड़ी के पहिए। हम्म। बताओ मेरी सुपर कार कहाँ है? हम सच कहते हैं, हमें नहीं मालूम, हम मालूम हमने तुम्हारे घर से कोई कोई गाड़ी नहीं चुराई। तो क्या मेरी सुपर कार के यह चारों पहिए तुम्हारे बाप यहाँ लेकर आए हैं? क्या कहा, यह सुपर कार के पहिए हैं?
मैं कहता हूँ, ज़्यादा बनने की कोशिश मत करो और चुपचाप कार के बारे में बता दो, वरना मैं तुम तुम चारों को गोली मार दूँगा। हम सच कह रहे हैं, हमें तुम्हारी कार के संबंध में कुछ नहीं मालूम। हमने तो यह पहिया तो गाड़ी से निकाले थे क्योंकि हम इस गाड़ी को खटारा गाड़ी समझते थे। और उन्होंने CROOKBOND को सारी बातें बता दी। सत्यानाश हो जाए तुम चारों को जो तुमने मेरी सुपर कार को खटारा समझा। मोटू तुम कहो तो तुम मोटू तुम कहीं से पुलिस को फ़ोन करो और अंकल पटाखा सिंह को तुरंत यहाँ पहुँचने के लिए कहो। इनका बाकी का इलाज अब वही करेंगे। बहुत अच्छा बॉन्ड भैया। परंतु जैसे ही मोटू पलटकर दरवाजे की ओर बढ़ा, खबरदार कोई भी अपनी जगह से हिलने की कोशिश ना करे वरना वह अपनी जान से हाथ धो बैठेगा। अरे बाप रे, यह कौन सी मुसीबत आ गई है? हैं? तुम कौन हो भैया और हमारे काम में क्यों रुकावट डाल रहे हो? इसलिए कि तुम्हारी सुपर कार हमारे पास है और अब तुम्हें और तुम्हारे साथी को हमारे साथ चलना होगा। ओह तो यह बात है, पहिया पहिया चोर चोर उड़ा लाए और गाड़ी यह बदमाश उड़ा उड़ा ले आए। मुझे तुम्हारी बातों पर विश्वास नहीं होता। भला बिना पहिया के, के तुम मेरी सुपर कार को कैसे चलाकर ले गए? उसे चलाकर नहीं लाए लाया गया बल्कि हेलीकॉप्टर द्वारा उठाकर ले आए ले आया गया है। खैर अब तुम कोई प्रश्न ना करो, चुपचाप हमारे साथ चलो वरना हमें तुम्हारे साथ ज़बरदस्ती करनी पड़ेगी। उसकी जरूर उसकी कोई ज़रूरत नहीं, बस तुम मेरी सुपर कार के पहिए को पहियों को और साथ ले लो। क्या कहा, सुपर कार के पहिए कहाँ हैं? वे वे रहे वो वाह। और शीघ्र ही उन गंधारियों ने पहियों को एक बड़ी सी वैन में रखने के साथ CROOKBOND और मोटू को भी उसमें बैठाया और वहाँ से चल पड़े। लेकिन वे इस बात से सर्वदा अभिज्ञ थे कि मनमौजी उनका पीछा कर रहा है। चलिए दोस्तों, इस कॉमिक CROOKBOND की इस कॉमिक का भाग को यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं दूसरे भाग में और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, प्लीज़ सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं दूसरे भाग में।